नमस्कार दोस्तों, मैं उमेश सनोडिया आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Vivek GK and maths class में। दोस्तों, आज के हम Video आज के इस Video में हम देखने वाले हैं विज्ञान, पर्यावरण, सामान्य ज्ञान और मध्य प्रदेश का सामान्य ज्ञान। तो आज जो है हम यहाँ पर चार, तीन चार टॉपिक हम कवर करेंगे। और Video में आगे जाने से पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरे आने वाले Video आपको मिल सके। मैंने इससे पहले लगभग 25 से 26 Video बनाए हैं, आप डिस्क्रिप्शन में जा कर के इसको देख सकते हैं। साथ ही मेरे, मैंने ओल्ड पेपर से संबंधित Video बनाए हुए हैं जो आप 2013, 14, 17, 16 और 19, 19 और 18 के आप जो है पेपर की Video आप देख सकते हैं, या फिर आप चैनल के Video में जाकर के आप मेरे इन वीडियोस को आप देख सकते हैं जो Excellence school और माडल स्कूल प्रवेश परीक्षा 2020 के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे। तो आइए हम यहाँ पर क्वेश्चनों को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पहला क्वेश्चन जो आप देख रहे हैं, which of the following is responsible for increasing in the temperature of the earth. पृथ्वी के ताप में वृद्धि के लिए उत्तरदायी है। यहाँ पर आपका जो ऑप्शन दिए गए हैं धूल कण, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड। तो यहाँ पर जो ऑप्शन हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड हो जाएगा, सी ओ टू, सी ओ टू जो है यहाँ पर तापमान के लिए उत्तरदायी होता है। साथ ही कार्बन डाइऑक्साइड के साथ साथ जो है मीथेन सी एच फोर और सल्फर डाइऑक्साइड और ना-, नाइट्रोजन ऑक्साइड, ये गैसें ऐसी हैं जो कि तापमान में वृद्धि करती हैं, ग्लोबल वार्मिंग के लिए या फिर ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए उत्तरदायी गैसें होती हैं। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, regarding heat and electricity copper is a, तांबा ऊष्मा और विद्युत का है। तो यहाँ पर हो जाएगा गुड कंडक्टर, सुचालक है। तांबा जो है ऊष्मा का सुचालक होता है, ऊष्मा और विद्युत दोनों का। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। To measure the time difference in sport competitions we are we use a, खेलकूद प्रतियोगिताओं में समयांतर को मापने के लिए उपयोग की जाने वाली घड़ी का नाम है। यहाँ पर विराम घड़ी का यूज़ किया जाता है, स्टॉप वॉच का यूज़ किया जाता है खेलकूद प्रतियोगिताओं में। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यहाँ पर question, the percentage of oxygen in the atmosphere is, वायुमंडल में ऑक्सीजन की प्रतिशत मात्रा है, तो यहाँ पर आ जाएगा 21%। ध्यान रखिए, अगला जो सबसे अधिक मात्रा में जो है नाइट्रोजन होती है 78% होती है, दूसरा नंबर ऑक्सीजन का आता है जो कि 21% है, और तीसरा नंबर कार्बन डाइऑक्साइड जो कि 0.03% होती है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, night blindness is caused due to the deficiency of which vitamin. रतौंधी किस विटामिन की कमी के कारण होती है? तो यहाँ पर वो होगा विटामिन ए, सी नंबर का ऑप्शन सही हो जाएगा। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी होता है, विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी होता है, और डी की कमी से रिकेट्स होता है, और ए की कमी से रतौंधी होता है। तो यहाँ पर ए सी नंबर का आंसर हो जाएगा विटामिन ए। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, by which method water is extracted from from curd. किस विधि द्वारा दही में से मक्खन निकाला जाता है? ऑप्शन हो जाएगा ए नंबर का सही होगा हमारा, अपकेंद्रण के द्वारा, सेंट्रीफ्यूगेशन के द्वारा जो है दही से मक्खन को अलग किया जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, बल का एसआई मात्रक है, the SI unit of force. Force का जो है, बल का जो है एसआई मात्रक होता है न्यूटन होता है। यहाँ पर डाइन दिया हुआ हुआ है, तो यहाँ पर जो डाइन होता है वो होता है बल का सीजीएस में होता है मात्रक, सीजीएस पद्धति में जो है मेथड में बल का जो है फोर्स का ऐसा सीजीएस में डाइन होता है। और जूल जो है ऊर्जा का मात्रक होता है, केल्विन टेम्परेचर का होता है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला जो क्वेश्चन हम देख रहे हैं, electric iron converts electrical energy into which energy. Electric iron द्वारा विद्युत ऊर्जा को किस ऊर्जा में बदलते हैं? तो जो प्रेस होता है, इलेक्ट्रिक प्रेस जो होता है घरों में, वो जो है विद्युत ऊर्जा से ऊष्मा ऊर्जा में उसको परिवर्तित किया जाता है। तो सी नंबर का जो है आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। The green pigment present in leaves and plants is called. पत्तियों व पौधों में पाया जाने वाला हरा पदार्थ होता है। बी नंबर का ऑप्शन हो जाएगा क्लोरोफिल, या इसको हिंदी में हरित लवक बोला जाता है, क्लोरोफिल या फिर हरित लवक। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, the conversion of milk to curd is a. दूध का दही में परिवर्तन है, केमिकल चेंज है, रासायनिक परिवर्तन है। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ए नंबर का आंसर हो जाएगा रासायनिक परिवर्तन होता है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला जो क्वेश्चन हम देख रहे हैं, which of the following objects is opaque of to light. यहाँ पर हो जाएगा निम्नलिखित में से कौन सी वस्तु प्रकाश के लिए पारदर्शी अपारदर्शी है? तो यहाँ पर हो जाएगा पानी, पानी पारदर्शी होता है, शीशा पारदर्शी, हवा भी पारदर्शी, लकड़ी जो है अपारदर्शी होती है। डी नंबर का आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निम्नलिखित में से किसके नष्ट होने की अवधि सर्वाधिक है? तो यहाँ पर हो जाएगा देखिए ऑप्शन केले का छिलका, प्लास्टिक की थैली, लकड़ी का टुकड़ा और अखबार की थैली। तो यहाँ प्लास्टिक बैग हो जाएगा। प्लास्टिक की थैली जो है सबसे बहुत कई सालों के बाद जो है नष्ट होती है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला है the male organ of a flower is called, पुष्प का नर जननांग कहलाता है, पुंकेसर कहलाता है। यहाँ पर डी नंबर का आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला जो क्वेश्चन देख रहे हैं, loamy soil is a mixture of, दोमट मिट्टी मिश्रण है। तो जी यहाँ पर हो जाएगा ए नंबर का बालू व चिकनी मिट्टी का, बालू और चिकनी मिट्टी का मिश्रण हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ओजोन लेयर रिस्ट्रिक्ट्स, ओजोन परत को रो, ओजोन परत रोकती है, परावैगनी किरणों को रोकती है, अल्ट्रावायलेट रेज को रोकती है पृथ्वी पे आने से। और ओजोन परत जो है समताप मंडल में पाई जाती, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, किस मंडल में पाई जाती? समताप मंडल में पाई जाती, जो क्षोभ मंडल से ऊपर होता है उस पर पाई जाती है। क्षोभ मंडल सबसे नीचे का जो है मंडल होता है, निचले मंडल कहलाता है, नीचे का मंडल होता है। फिर इसके बाद जो है समताप मंडल होता, फिर मंद मंडल होता, फिर आयन मंडल होता। तो समताप मंडल जो होता है उस पर पाई जाती है ओजोन लेयर। और ओजोन का जो फार्मू सूत्र होता है ओ थ्री होता है और हानिकारक पराबैंगनी किरणों को पृथ्वी पर आने से रोकती है। और ओजोन परत में छिद्र का कारण होता है C F C gas. C F C की वजह से, क्लोरोफ्लोरोकार्बन की वजह से जो है ओजोन परत में छिद्र जो है हो जाते हैं, उसका क्षरण होता है। तो यहाँ पर हो जाएगा पराबैंगनी किरणों को पृथ्वी पर आने से रोकती है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला जो है इकोलॉजी डील्स विथ, परिस्थिति विज्ञान खाली स्थान से संबंधित है। यहाँ पर हो जाएगा हमारा सी नंबर का जीवों और उनके वातावरण के बीच संबंध इकोलॉजी कहलाता है। अगला जो क्वेश्चन है वो है फुल फॉर्म हमें बताना है। यहाँ पर D R D R D L, D R D L का पूर्ण रूप है, तो ऑप्शन हमारा ए नंबर का हो जाएगा, defence research and development laboratory. Question की ओर चलते हैं।
अगला जो देख रहे हैं हम, Katni is famous for which of the following industries. Katni किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? कटनी जो सीमेंट उद्योग के लिए बहुत प्रसिद्ध है। कई यहाँ पर कारखाने हैं फिर सीमेंट के, तो इसलिए सीमेंट के लिए जो है फेमस है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, Tatya Tope stadium is located at it. Tatya Tope stadium कहाँ पर स्थित है? तो तात्या तोपे स्टेडियम है भोपाल में स्थित है। भोपाल में एक और स्टेडियम है जिसका नाम ऐशबाग स्टेडियम, जो कि भोपाल में स्थित है, और होलकर स्टेडियम इंदौर में स्थित है, और रूप सिंह स्टेडियम ग्वालियर में स्थित है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तानसेन का मकबरा कहाँ स्थित है? Where is the Tansen tomb situated? Gwalior में स्थित है। पिछले Video मैंने पिछले Video में भी मैंने इसको कवर किया हुआ है। और तानसेन जो है अकबर के दरबार में उन उसके नवरत्नों में से एक थे, और इनका वास्तविक नाम जो था रामतनु मिश्र था, और इनका जो मकबरा ग्वालियर में। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, which of the following rivers of Madhya Pradesh flow towards west. Madhya Pradesh में निम्नलिखित में से कौन सी नदी पश्चिम की ओर बहती है? तो यहाँ पर जो हो जाएगा हमारा बी नंबर का ऑप्शन ताप्ती। ऐसी दो नदियां हैं जो पश्चिम की ओर बहती, नर्मदा और ताप्ती, जो कि पश्चिम की ओर बहती हैं, और अरब ताप्ती नदी भी जो है अरब सागर अरब सागर खंबात की खाड़ी में गिरती है नर्मदा की भांति। तो यहाँ पर हो जाएगा ताप्ती। ताप्ती का जो उद्गम है वो है बैतूल के मुल्ताई मुल्ताई से निकलती है और अरब सागर खंबात की खाड़ी में गिरती है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, Durand Cup is associated with the game of. Durand Cup किस खेल से संबंधित है? डूरंड कप जो है फुटबॉल से संबंधित है, फुटबॉल से संबंधित है। यहाँ पर हम खिलाड़ियों की बात कर लेते हैं, किस खेल में कितने खिलाड़ी हैं। तो क्रिकेट में ग्यारह खिलाड़ी होते हैं, हॉकी में भी ग्यारह प्लेयर होते हैं, वॉलीबॉल में छः प्लेयर होते हैं और फुटबॉल में ग्यारह प्लेयर होते हैं। इस प्रकार से हमको याद रखना बहुत ज़रूरी है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हम देख रहे हैं, the headquarter of UNO is situated. संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय स्थित है। इसका आंसर हो जाएगा ए नंबर का, न्यूयॉर्क यूएसए, अमेरिका में है, न्यूयॉर्क में। और संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना की गई थी 24 अक्टूबर 1945 को, और 24 अक्टूबर को जो है संयुक्त राष्ट्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
अगला क्वेश्चन है, Himalayan Mountaineering Institute of is situated at. Himalayan Mountaineering Institute स्थित है दार्जिलिंग में। बी नंबर का आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देख रहे हैं, in which of the following years India participated in Olympic hockey for the first time. निम्नलिखित में से किस वर्ष में भारत ने पहली पहली बार ओलंपिक हॉकी में भाग लिया था? बी नंबर का आंसर हो जाएगा 1928 में, और इसमें भारत ने स्वर्ण पदक जीता था। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। District is Satpura National Park located. Satpura राष्ट्रीय उद्यान किस जिले में है? यहाँ पर आ जाएगा हमारा होशंगाबाद में, होशंगाबाद में स्थित है। और भी हम राष्ट्रीय उद्यानों की बात कर लेते हैं। कान्हा किसली जो है सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है मध्य प्रदेश का, जो कि मंडला जिले में है। सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान वन विहार है जो कि भोपाल में स्थित है। और पेंच राष्ट्रीय उद्यान जो है सिवनी, मध्य प्रदेश के सिवनी में स्थित है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, copper is found in which of the following districts. निम्नलिखित में से किस जिले में तांबा पाया जाता है? तांबा जो है बालाघाट में पाया जाता है। यहाँ पर मलाजखंड जो है तांबा के लिए फेमस है बालाघाट में। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, according to 2011 census which district has the highest population density. 2011 की जनगणना के अनुसार किस जिले की जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक है? जनसंख्या घनत्व की बात की गई तो सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व भोपाल में है और सबसे कम जनसंख्या घनत्व जो है डिंडौरी का है, मध्य प्रदेश की बात कर रहे हैं। और यदि मान लीजिए क्षेत्रफल की दृष्टि से हम बात करें, सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट जो है वो छिंदवाड़ा है क्षेत्रफल की दृष्टि से, और सबसे छोटा जो है दतिया है। लेकिन अभी यदि 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग बात करें, अभी निवाड़ी जो है सब नया जिला बना हुआ, बावनवा जिला निवाड़ी बन गया है। मध्य प्रदेश की साक्षरता दर की बात करें तो मध्य प्रदेश की साक्षरता दर 70% है और भारत की साक्षरता दर 75% है। अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, Morte folk painting is found in which of the following areas. Morte किस क्षेत्र की लोक चित्रकला है? यहाँ सही ऑप्शन हो जाएगा बी नंबर का, बुंदेलखंड। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
अगला क्वेश्चन है, in which district is Asirgarh fort situated? Asirgarh का किला किस जिले में स्थित है? यहाँ पर ऑप्शन हो जाएगा हमारा बुरहानपुर। बुरहानपुर में जो है असीरगढ़ का किला है। भारत का जिब्राल्टर किस किले को कहा जाता है? तो ग्वालियर के किले को भारत का जिब्राल्टर कहा जाता है। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसको मैंने पिछले Video में भी कवर किया हुआ है। दोस्तों इस प्रकार से आज इस प्रकार से आज का ये Video यहीं पर समाप्त होता है। यदि ये Video आपको पसंद आया होगा तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरे आने वाले Video आपको मिल सकें। मैं और भी Video बनाने वाला हूँ Excellence school और माडल स्कूल प्रवेश परीक्षा को लेकर के, तो आप इस Video को, आप इस चैनल को देखते रहिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।